ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं वीसी और आप देख रहे हैं Born to Invest YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारा next week है उसमें कौन-कौन से स्टॉक होंगे जो Swing trading के लिए होंगे, कौन से स्टॉक बाइंग के लिए होंगे, कौन से स्टॉक सेलिंग के लिए होंगे। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते हैं। और बाजू में जो घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो अब हम आ चुके हैं चार्ट के ऊपर। तो जो हमारा पहला स्टॉक है next week के लिए वो है बायोकॉन। अभी बायोकॉन क्यों लिया मैंने, आगे भी मैंने बायोकॉन लिया था, आपको भी बोला था कि इस पे नज़र रखो। तो देखो ये इधर से क्या है कि फेक ब्रेकआउट करके ये नीचे आ गए, तो आपको प्रॉपर ब्रेकआउट पता होना चाहिए, ऐसे नहीं कि हड़बड़ी में जैसे इसका अपर ओपन हुआ तो मैं ले लूँ। समझिए ये फेक ब्रेकआउट का एक आपके साथ लेटेस्ट एग्जांपल है। और बहुत सारे लोग पूछते हैं कि आप लेवल दीजिए। देखो मैं लेवल नहीं दे सकता, अगर मैं आपको ऐसा बोलूँगा कि 400 के अबव उसको बाय कर लो ऐसा कुछ, समझ गए, तो ये अगर ये 400 के अबव जाके ये फेक ब्रेकआउट दे के नीचे आ गए तो क्या होगा। इसलिए मैं लेवल्स नहीं देता, आपको देखना पड़ेगा कि वहाँ प्रॉपर ब्रेकआउट हुआ है या नहीं हुआ है। तो जो हमारा पहला स्टॉक है वो बायोकॉन है, नॉर्मली एक रेंज में फंसा हुआ है, इसलिए मैं इसको लेके जा रहा हूँ। ये आपको क्या है कि इसका प्रॉपर ब्रेकआउट देके अपर निकलता है तब आप इसमें बाइंग साइड एंट्री ले सकते हो। सेलिंग साइड मोस्टली हम नहीं देख रहे इसमें, सो आप इस पे ध्यान रखिए, अपनी नज़र बनाए रखें। अगर आपको ये प्रॉपर ब्रेकआउट अपसाइड देता है इन फ्यूचर तब आप अपनी पोजीशन इसमें बना सकते हो। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है HDFC लाइफ। अभी इसको मैंने क्यों लिया, तो आप देख रहे हो ये इसका चार्ट है, इसमें आपको एक ट्रायंगल जैसे पैटर्न बनती हुई दिख रही है। अपर की साइड रेजिस्टेंस ले रहा है, देखो ये एक बार रेजिस्टेंस लिया, दूसरी बार रेजिस्टेंस लिया, और हाल फिलहाल इसके पास ही है। नीचे की साइड हम देखें तो नीचे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ हुई है, आप देखो इधर से ये अपर जा रहा है, नीचे आया, फिर से ये क्या है कि थोड़ा अपर से अपर निकल गया। बाद में अभी हमें करना क्या है इसमें, तो नॉर्मल सी बात है, ये अगर आपको ये जो ग्रीन लाइन दिख रही है इसका प्रॉपर ब्रेकआउट देके ये अपर साइड जाता है तभी आपको इसमें एंट्री लेनी है। अगर इससे भी सेफ एंट्री लेनी है तो सिंपल सी बात है, ये इसका ब्रेकआउट करता है तो उसका जितना अपर जाना है उसको जाने दो, बाद में ये रिट्रेस करने नीचे आएगा। जब ये रिट्रेस या पुल बैक देने नीचे आता है उसके बाद जो अपसाइड मिलती है आपको उसमें आपको एंटर होना है। तो जो हमारा दूसरा स्टॉक था वो था HDFC life. Normally triangle बना हुआ है इसीलिए मैं इसको लेके जा रहा हूँ। अगर इसका प्रॉपर ब्रेकआउट हो गया तब हम इसमें बाई साइड एंट्री लेंगे। और दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते। जो हमारा बाद का स्टॉक है वो है लुपिन। अभी लुपिन में क्यों लेके जा रहा हूँ, तो लुपिन में आपको एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल बनता हुआ ये दिख रहा है, 4 आवर्स का ये चार्ट है। आप देखिए ऊपर गया नीचे गया, ऊपर गया नीचे गया, फिर से अभी क्या है कि नीचे से ऊपर जा सकता है या इधर से ब्रेकआउट करके नीचे भी जा सकता है।
तो आप देखिए किसी एक साइड अगर प्रॉपर ब्रेकआउट इसमें हो जाता है तब हम क्या है कि बाय या सेल साइड के लिए जाएंगे। मोस्टली हम क्या है कि मार्केट जैसा है उसी हिसाब से बाइंग साइड देख रहे हैं, लेकिन क्या है कि अगर मार्केट गिरता है और इसमें आपको प्रॉपर सेल साइड सिग्नल मिल जाता है, मतलब प्रॉपर सेल साइड ब्रेकआउट मिल जाता है, तब आप इसमें सेलिंग साइड के लिए जाते हो। अगर अपर साइड प्रॉपर ब्रेकआउट मिल जाता है तब आप बाइंग के लिए जाते हो। तो लुपिन आप दोनों साइड नजर रख सकते हो, जिस साइड ये ट्रायंगल प्रॉपर ब्रेकआउट देता है उसी साइड आप इसमें बाय सेल करोगे। अभी जो हम इसके बाद का स्टॉक है वो देख लेते। तो जो हमारा इसके बाद का स्टॉक है वो है आईजीएल। मैंने लास्ट वीक भी आईजीएल सजेस्ट किया था, आप अपनी वॉच लिस्ट में लाके जाओ। मैं और इसको आगे कंटिन्यू करता हूँ। नॉर्मली क्या है, इधर से आपको एक बाइंग साइड देखने को मिल सकती है। और देखिए ये जो इसका सपोर्ट जोन था वहां से आपका आपको ग्रीन कैंडल भी मिले, मतलब एक अपसाइड भी मिले, लेकिन बाद में थोड़ा पुल बैक थोड़ा नीचे भी आए। तो आप इसमें देख रहे हो तो आपको इधर एक चैनल जैसी पैटर्न बनती हुई दिख रही है। तो जो ये ऊपर वाली रेजिस्टेंस लाइन है उसका प्रॉपर ब्रेकआउट हो जाता है तभी आप इसमें बाइंग साइड जाएंगे, या तो जो ये है ये कैंडल का हाई, ये कैंडल का हाई प्रॉपर ब्रेकआउट हो जाता है तभी आप बाइंग के लिए जाओगे। तो मेरे हिसाब से ये कैंडल का जो हाई है वो प्रॉपर ब्रेकआउट होने दो, उसके बाद ही आप बाइंग साइड के लिए जाओ। सो आपको क्या है कि और ज़्यादा श्योरिटी मिलेगी और ज़्यादा कंफर्मेशन मिलेगा, समझिए। तो ये कैंडल के हाई के ऊपर आप बाइंग साइड के लिए जा सकते हो। नॉर्मली टारगेट आप इधर रख सकते हो और या इससे भी आगे जा सकता है, तो आपको देखना पड़ता है, ऐसे नहीं होता है कि टारगेट लेके जाऊं मैं। हाँ, अगर आपको लगता है कि नहीं मेरे को निकलना है किसी टारगेट में तो आप पहला टारगेट ये रखो, नहीं तो आप अपना स्टॉप लॉस शिफ्टिंग के साथ आप आगे जा सकते हो। तो ये जो हमारा स्टॉक था आईजीएल, एक अच्छी एंट्री आपको इसमें मिल सकती है। देखो इसको प्रॉपर तरीके से ये कैंडल का हाई प्रॉपर ब्रेकआउट हो जाए उसके बाद आप इसमें एंट्री ले सकते हो। अभी इसके बाद के जो दो स्टॉक है वो स्मॉल कैप है, तो आपको देखना पड़ेगा कि स्मॉल कैप में कितना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो होता है, क्योंकि उसमें मूवमेंट अप डाउन ज़्यादा होती है कंपेयर टू लार्ज कैप। तो ये जो स्मॉल कैप वाले होते हैं उसमें मूवमेंट ज़्यादा होता है, तो आप क्या कर सकते हो, तो इसमें क्वांटिटी कैलकुलेशन करके आप क्या है कि एंट्री ले सकते हो। अगर आपको नहीं पता क्वांटिटी कैलकुलेशन क्या है तो आप हमारे पीछे जो रिस्क मैनेज मनी मैनेजमेंट वाला वीडियो है वो देखो, उसमें हमने बताया कैसे आपको क्वांटिटी कैलकुलेशन करनी है और कैसे money management and risk management को अपनी ट्रेडिंग में यूज़ करना है। तो इसमें क्वांटिटी कैलकुलेशन करके जाना जो स्मॉल कैप वाले, क्योंकि उसमें मूवमेंट ज़्यादा होता है तो दो तीन परसेंट के जो स्टॉप लॉस होते हैं वो आपके हिट हो जाएंगे शायद। सो इसीलिए मैं पहले ही बता दे रहा हूँ। तो जो हमारा पहला स्मॉल कैप वाला स्टॉक है वो कौन सा है, बालाजी एमिनस। अभी इसको मैंने क्यों लिया, तो आप इसमें देख रहे हो, इसमें आपको एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का ब्रेकआउट होता हुआ दिख रहा है। पहले देखो इधर से ये अपर गया, इधर से रेजिस्टेंस फेस किया नीचे गया, फिर से इधर रेजिस्टेंस फेस किया नीचे गया, फिर से इधर देखो थोड़ा सा रेजिस्टेंस फेस किया और बाद में ब्रेकआउट। अभी इसका ब्रेकआउट भी प्रॉपर हो चुका है, थोड़ा अपर भी निकल चुका है, स्मॉल कैप है तो थोड़ी ज़्यादा ही मूवमेंट इसमें आ गई है। तो आप इसमें क्या कर सकते हो, या तो क्या है कि अपना थोड़ा क्वांटिटी कम करके यहाँ एंट्री ले सकते हो, मतलब ये कैंडल के हाई के ऊपर, मतलब 550 के ऊपर, प्रॉपर 550 के ऊपर थोड़ा सस्टेन कर ले तो उसके बाद आप इसमें एंट्री ले सकते हो। इसमें बेस्ट एंट्री कब होगी, इसको थोड़ा क्या है कि पुल बैक देने दो, थोड़ा इसको नीचे आने दो, फिर से ये अप मूव के लिए जाता है तब आप इसमें अपना मूव कैचअप कर सकते हो। तो जो है हमारा पहला स्मॉल कैप वाला स्टॉक था वो था बालाजी एमिनेस। अभी इसके बाद का स्टॉक है वो देख लेते। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है ओरिएंट इलेक्ट्रिकल। इसको मैंने क्यों लिया, तो नॉर्मली इसमें एक ट्रायंगल का ब्रेकआउट हुआ है फोर आवर्स के चार्ट पे, आप इसे वन डे पे भी देख सकते हो। तो आप इसमें अपर के साइड ट्रेंड लाइन ड्रॉ करें तो ये देखो इधर से ये रेजिस्टेंस लेके नीचे आया और फिर से इसने इधर ब्रेकआउट कर दिया। नीचे की साइड दो ही बार गया है, तीसरी बार नहीं गया, लेकिन ये एक ट्रायंगल जैसा शेप बना दिया है। तो इसमें आपको एक ट्रायंगल का ब्रेकआउट होता हुआ दिख रहा है और एक अच्छे वॉल्यूम के साथ इसका ब्रेकआउट हुआ है। तो आप इसमें एंट्री कब लोगे, तो ये जो कैंडल है इधर जो ये ब्लू लाइन है इसका हाई ब्रेकआउट पे आप एंट्री लोगे। अगर हम इसमें लेवल की बात करें तो 205 के ऊपर ये प्रॉपर सस्टेन कर लेता है इस लेवल को, तब आप अपनी इसमें बाय साइड एंट्री ले सकते हो। तो आप अपने कैपिटल के हिसाब से, मनी मैनेजमेंट के हिसाब से और रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से स्टॉप लॉस लगाइए। और सभी ट्रेड में आपको स्टॉप लॉस तो लगाना ही है, जितने भी आप ट्रेड लो सभी ट्रेड में स्टॉप लॉस तो आपको लगाना ही। और एक बात है जो सभी वीडियोस में मैं बोलता हूँ, अगर ये इसमें से कुछ आपको समझ में आ रहा है तभी आपको ट्रेड लेना है, अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो ट्रेड नहीं लेना है। मेरे को भी ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है, किसी और को भी ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना। यहाँ आपको एनालिसिस दी जाती है, अगर वो एनालिसिस आपको समझ में आती है तभी आपको उसमें कुछ रिएक्ट करना है, मतलब बाय एंड सेल करना है। तो सिंपल सी बात है, किसी को ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है। अगर आपको इसमें से कुछ समझ में आ रहा है तो उसके ऊपर आप अपनी एनालिसिस कीजिए, बाद में ही कोई ट्रेड लीजिए। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर दिया कीजिए। आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा गुड बाय, जय हिंद।